प्रिय साथियों, प्रिय मित्रों, आत्मिक आदर, आभार, अभिवादन, नमस्कार। मैं गोलेन्द्र पटेल, काशी हिंदू विश्वविद्यालय में बीए तृतीय वर्ष का छात्र हूँ। आज दिव्यांग एवं दृष्टिबाधित विद्यार्थी साथियों के लिए कबीर का जीवन और उनका साहित्य, कबीर का जीवन और उनका साहित्य रिकॉर्डिंग करने जा रहा हूँ। तो इस अध्याय अर्थात इस इकाई के अंतर्गत हम लोग सर्वप्रथम उद्देश्य देखेंगे, प्रस्तावना, कबीर का जीवनी देखेंगे, जीवन, कबीर का जीवन, कबीर का साहित्य देखेंगे, फिर सारांश देखते हुए कुछ महत्वपूर्ण उपयोगी पुस्तकों के साथ अभ्यास प्रश्न करेंगे। ठीक, तो चलिए उद्देश्य देखते हैं। कबीर का विशेष अध्ययन, पाठ्यक्रम खंड वन, कबीर का जीवन और युग की यह पहली इकाई है। इसे पढ़कर आप कबीर के निज जीवन के विषय में विशिष्ट जानकारी प्राप्त कर सकेंगे, कबीर साहित्य का परिचय प्राप्त कर सकेंगे, उनके जीवन और रचनाओं का विवेचन विश्लेषण कर सकेंगे। ठीक, प्रस्तावना। प्रस्तावना मध्ययुगीन हिंदी भक्त कवियों में पहले महत्वपूर्ण भक्त कवि कबीर माने जाते हैं। हम यहाँ उनके जीवन और साहित्य से जुड़े विभिन्न पहलुओं पर विचार करेंगे। कबीर साहित्य के कबीर साहित्य के विद्यार्थी के सामने पहला सवाल यह उठ खड़ा होता है उठ खड़ा होता है कि कबीर का प्रमाणिक जीवन वृत्त क्या है। कबीर का प्रमाणिक जीवन वृत्त क्या है, उनके साहित्य और उनके जीवन का अंतः संबंध क्या है। इसका कारण यह है कि कबीर का जीवन वृत्तांत किंवदंतियों, अलौकिक घटनाओं और चमत्कारों से घिरा हुआ है। दूसरा प्रश्न कबीर के साहित्यिक कर्म को लेकर खड़ा होता है। कबीर के नाम से अनेक रचनाएं मिलती हैं जिनके बारे में कबीर की मूल रचना होने का दावा किया जाता है, पर यह स्वीकृत तथ्य है कि कबीर साखी और पद कहते या गाते थे, उन्हें स्वयं लिखे लिखते और संग्रहित नहीं करते थे। उन्हें स्वयं लिखते और संग्रहित नहीं करते थे। ऐसी हाल हालात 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 सॉरी ऐसी हालत में प्रश्न उठता है कि मध्ययुगीन कबीर की वाणी और आधुनिक पाठ्य आलोचन अनुसंधान की प्रक्रिया के बीच कैसे वैज्ञानिक संगति बैठाई जाए। प्रक्षिप्त अंशों से कबीर की मूल रचना को अलग करना, कबीर की मूल भाषा की खोज करना भी कम कठिन नहीं है। कबीर के अध्येता के ज्ञान को सर्वांगीण बनाने के लिए उनको कबीर के जीवन और साहित्य से परिचित परिचित होना ही पड़ेगा। इस इकाई में इन्हीं समस्याओं पर विचार किया गया है। कबीर का जीवन। कबीर का जीवन कबीर के जीवनावृत्त जीवन वृत्ति जीवन वृत्ति के बारे में जन प्रमाणिक रूप से कुछ नहीं कहा जा सकता। इसका मूल कारण यह है कि कबीर ने स्वयं अपने जीवन के संदर्भ में यत्र तत्र जो सूचना दी है वह अपर्याप्त है। जो भक्त कवि उनके समकालीन थे, मतलब समकालीन और थोड़े ही परिवर्तित माने जाते हैं, उनकी कबीर के बारे में उनकी कबीर के बारे में उक्तियाँ प्रशंसात्मक टिप्पणियाँ मात्र हैं। कबीर पंथ के श्रद्धालुओं और भक्तों ने उनके बारे में जो कहा है वह किंवदंतियों, अलौकिक घटनाओं और चमत्कारों से चमत्कारों से भरपूर है। ऐसी स्थिति में विद्यार्थी के सामने पहला सवाल कबीर के प्रमाणिक जीवन वृत्ति का उठता है। ऐसा लगता है कि कबीर ने सामान्य परिवार में साधारण जीवन बिताकर अपने जीते जी असाधारण ख्याति प्राप्त कर ली थी। उनके जीवन वृत्ति को खोजने और सोजने संजोने संजोने की कोशिश उनकी मृत्यु के काफ़ी बाद की गई। इसमें पंथ और पंथेतर दोनों तरह के कबीर श्रद्धालु शामिल हैं। ऐसी हाल हालत में उनके जीवन के बारे बारे में निश्चित रूप से कहने के बजाय संभावित रूप से ही कुछ कहा जा सकता है। पहला, प्रशस्तियाँ। प्रशस्तियाँ। संत रैदास, पीपा धन्ना सेन आदि कबीर के समसामयिक माने जाते हैं। ये सभी कबीर के प्रसिद्धि से न केवल परिचित हैं बल्कि उनकी भक्ति से प्रभावित भी हैं। कबीर के बारे में इनकी इक्का दुक्का प्रशस्तिपरक उक्तियाँ जरूर मिलती हैं, जैसे गुरु ग्रंथ साहब साहब से रैदास की उक्ति देखिए। नामदेव कबीरु त्रिलोचनु सधना सनऊ तरै, कही रविदास सनेहू रे संतहु हरि जीव ते सभय सरै। ठीक, इसी प्रकार एक और देखिए, रज्जब दास की सर्वांगी से पीपा की उक्ति उद्धृत करते हैं डॉक्टर पीताम्बर दत्त बर्थवाल बर्थवाल। जाके ईद बकरीद नित गौ बध करे, मानइए ये शेख शहीद पीरा। बाप वैसी करी पूत ऐसी धरि नाम नौ खंड परिसिधि कबीरा। ठीक, दादू दयाल कबीर के थोड़े ही परिवर्तित हैं और उनका समय भी निश्चित है, सन 1544 से सन 1603 ईस्वी तक। उन्होंने कबीर को अनेक स्थानों पर बड़ी श्रद्धा से याद किया है।
दादू दयाल कहते हैं, हरि रस लागे नाम दे पीपा अरु रैदास, पीवत कबीरा नाथ क्या अजहूँ प्रेम पियास। ठीक, काशी तजी मगहर गया कबीर भरोसे राम, दादू रहड़ी कबीर की कठिन विषम यहूँ चाल, साचा शब्द कबीर का मीठा लागे मोही। आदि युक्ति दादू पर कबीर के जीवन और साधना संबंधित प्रभाव को सूचित करती है। इसके अलावा रज्जब, सुंदरदास, मुलकदास, धर्मदास, हरिदास निरंजनी, बिहार वाले दरिया साहब, गरीबदास आदि परिवर्ती संतों ने कबीर को बड़े आदर के साथ याद किया है और अपना आदर्श भी माना है। सगुण भक्ति परंपरा से संबंध संबद्ध नाभादास ने कबीर को बड़े आदर से याद किया है। भक्तमाला में अपने एक छप्पय में उन्होंने कबीर की साधना और कवि कर्म के बारे में कहा है कि भक्ति विमुख जो धर्म ताहि अधर्म करि गायो, जोग यज्ञ व्रत दान भजन बिनु तुच्छ दिखायो, हिंदू तुरक प्रमाण रमैनी सबदी साखी, पक्षपात नहीं वचन सबही के हित की भाखी, आरूढ़ दशा हवै जगत पर मुख देखि नाही भनी, कबीर कानी राखी नहीं वर्णाश्रम सट रसनी। जन्मतिथि और जन्म स्थान। जन्मतिथि और जन्म स्थान। कबीर पंथियों में कबीर की जन्मतिथि को लेकर यह दोहा सबसे अधिक प्रचलित है। देखिए, चौदह सौ पचपन साल गए, चंद्रवार एक ठाठ ठहे, जेठ सुदी बरसात को पूर्णमासी प्रकट भये, घन गरजे दाम निदम के, बूंदे बरसे झर लग लाग गए, लहरता लहर तालाब में कमल खिले, तह कबीर भानु प्रकाश भये। ठीक, इस दोहे के अनुसार कबीर का जन्म चौ संवत चौदह सौ पचपन संवत चौदह सौ पचपन अर्थात सन तेरह सौ अंठानवे ईस्वी को जेठ पूर्णिमा सोमवार के दिन हुआ था। कबीर चरित्र बोध कबीर कसौटी बाबू लहना सिंह में यह पद उद्धृत है कि उद्धृत है, लेकिन किसने लिखा है इसके बारे में इसका कोई उल्लेख नहीं। बाबू श्याम सुंदर दास इसे धर्मदास की रचना मानते हैं, लेकिन लेकिन प्रमाण उनके पास भी नहीं है। कबीर साहित्य के आधुनिक जानकारों के बीच इसमें प्रयुक्त चंद्रवार, बरसायत, प्रकट भये को लेकर काफी विवाद है। बाबू श्याम सुंदर दास ने साल गए का अर्थ 1455 के बाद अर्थात 1456 मानते हुए जेठ पूर्णिमा के दिन सोमवार मतलब चंद्रवार की बात स्वीकार है। किंतु डॉक्टर माता प्रसाद डॉक्टर माता प्रसाद का कहना है कि जेठ पूर्णिमा के दिन मंगलवार पड़ता है। उन्होंने कहा है कि यदि बरसायत का अर्थ बट सावित्री लिया जाए तो वह पूर्णिमा नहीं अमावस्या को पड़ता है, इसलिए इसका अर्थ श्रेष्ठ मुहूर्त लेना चाहिए। डॉक्टर रामचंद्र तिवारी ने अंतिम दो पंक्तियों को कबीर के किसी श्रद्धालु द्वारा उन्हें अलौकिक व्यक्तित्व प्रदान प्रदान करने के लिए जोड़ी गई बताई है। डा डॉक्टर पारसनाथ तिवारी चंद्रवार को दिन के बदले स्थानवाचक मानते हैं। डॉक्टर पारसनाथ तिवारी चंद्रवार को दिन के दिन सोमवार के स्थान पर वो स्थानवाचक उसे मानते हैं। ठीक, पंडित परशुराम चतुर्वेदी और डॉक्टर केदारनाथ द्विवेदी केदारनाथ द्विवेदी तीस बरसु कछु न कियो कबीर की उक्ति के आधार पर संवत 1425 अर्थात 1455 तीस निश्चित करते हैं। कुल मिलाकर कबीर की जन्मतिथि अनिश्चित है। बिना किसी प्रमाण के कबीर की सबसे ज़्यादा स्वीकृति जन्मतिथि चौदह सौ संवत चौदह सौ पचपन अर्थात तेरह सौ अंठानवे ईस्वी को माना जाता है। ठीक, बिना किसी प्रमाण के आधार पर इसको सर्वाधिक मान्यता प्राप्त है इस डेट को चौदह सौ पचपन को संवत। कबीर का जन्म किस स्थान पर हुआ था, इसे लेकर भी विद्वानों में काफी मतभेद है। कबीर के जन्म स्थान के रूप में काशी मगहर के काशी और मगहर विशेष रूप से मान्य है। कबीर पंथ में सबसे मान्य स्थान काशी रहा है। इसके बारे में सबसे ज़्यादा कबीर की एक साखी और एक पद का हवाला दिया जाता है, जिसमें काशी का सी जिसमें काशी का सीधे उल्लेख है। कहते हैं, काशी में प्रकट भये रामानंद चेताए, तू बाभन मैं काशी का जुलाहा, बुझहूँ मोर गियाना। ठीक, जनश्रुतियों भी जनश्रुतियाँ भी काशी के पक्ष में हैं। अनंत दास, रेवरेंड अहमद शाह, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, श्याम सुंदर दास आदि काशी को ही कबीर का जन्म स्थान मानते हैं। परंतु कई विद्वान ऐसे हैं जो काशी के बदले मगहर को कबीर का जन्म स्थान मानते हैं। सबसे पहले डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थवाल, डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थवाल ने अपने शोध प्रबंध हिंदी काव्य में निर्गुण संप्रदाय, हिंदी काव्य में निर्गुण संप्रदाय में मगहर की ओर विद्वानों का ध्यान आकर ध्यान खींचा या आकर्षित किया। उन्होंने श्री गुरु ग्रंथ साहब के इस पद के आधार पर मगहर का समर्थन किया। कहते हैं, तोरे भरोसे मगहर बसियो, मेरे तन की तपन बुझाई, पहले दर्शन मगहर पाइयो, खूनी काशी बस आई। ठीक, परिवार और माता पिता देखिए इनका, कबीर का परिवार, माता पिता। यदि अंतःसाक्ष्य की दृष्टि से विचार करें तो कबीर ने कहीं भी अपने माता पिता का नाम नहीं लिया है। उन्होंने अपने पदों और साखियों में राम को अपनी माँ, राम को अपनी माँ हरिजन जननी मैं बालिक तेरा, बालिका मतलब बालिक तेरा बाप, कहें कबीर बाप राम राया, हुरमति राखू मेरी, पति दोस्त राजा आदि कहा है। लेकिन यह तो भक्तों का भगवान के प्रति संबंध प्रकट करने का एक प्रचलित मुहावरा है। कबीर ग्रंथावली अर्थात श्याम सुंदर द्वारा द्वारा जो संपादित कबीर ग्रंथावली में एक पद ऐसा है जिसमें कबीर ने माई का उल्लेख किया है, माई का उल्लेख किया है। वे कहते हैं, मुसी मुसी रोवे कबीर की माई, यह बारिक कैसे जीवहि खुदाई। ठीक, यह पद कबीर के पारिवारिक परिवेश की ओर संकेत करता है, लेकिन कबीर की माँ के नाम आदि के बारे में कुछ नहीं कहा, कुछ नहीं कहता। कबीर की माँ के बारे में यह कुछ नहीं कहता। ठीक, जनश्रुतियाँ कबीर को एक अनाम विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से उत्पन्न होने की बात कहती है, जिसे रामानंद ने पुत्रवती होने का आशीर्वाद दिया था। डॉक्टर आचार्य रामचंद्र, हाँ, डॉक्टर रामचंद्र तिवारी, डॉक्टर रामचंद्र तिवारी इस जनश्रुति के मूल में कबीर को हिंदू कुल से जोड़ने और रामानंद का अलौकिकत्व अलौकिकत्व सिद्ध करने की आकांक्षा मानते हैं। उनकी दृष्टि में इस प्रकार का प्रवाद कबीर के जन्म के काफी बाद का है। इसी से जुड़ी हुई एक दूसरी जनश्रुति भी है, वह यह है कि विधवा ब्राह्मणी लोकोपवाद मतलब लोक उपवाद अपवाद के डर से बच्चे को लहरतारा तालाब के किनारे फेंक आई और वहाँ से गुजरने वाले नीरू नीमा नीरू नीमा दंपत्ति ने उसे उठा लिया, पाला पोसा और बड़ा किया। रज्जब की सर्वांगी से पीपा की एक उक्ति जिसका उल्लेख ऊपर किया जा चुका है, उद्धृत करते हैं करते हुए डॉक्टर बर्थवाल ने, पीताम्बर दत्त बर्तवाल ने कहा कि कबीर नीरू नीमा के सिर्फ पालित पोषित पुत्र नहीं बल्कि उन्हीं के असली पुत्र हैं। हालांकि पंडित आचार्य रामचंद्र शुक्ल और पंडित हजारी प्रसाद द्विवेदी आदि उन्हें जनश्रुति का अनुकरण करते हुए नीरू नीमा का पोष्य पुत्र ही मानते हैं। नाम, कुल, जाति और पेशा। नाम, कुल, जाति और पेशा। तो नाम का संबंध धर्म और संस्कृति से होता है। मध्यकाल में समानतर हिंदू और मुसलका मुसलमानों के नाम अपने अपने धर्म और संस्कृति के अनुरूप रखे जाते थे और आज भी कमोवेश यही परंपरा है। कबीर नाम कबीर नाम मुस्लिम धर्म और संस्कृति से संबद्ध है। कबीर के नामकरण के बारे में भी एक जनश्रुति है। नीरू नीमा लहरतारा के पास मिले बच्चे का नामकरण करने के लिए मौलवी के पास गए और उनसे कुरान खोलकर उनका नाम कबीर रख दिया। कबीर के नाम को लेकर भी विवाद है। कबीर के कुल जाति को लेकर विद्वानों में एक मत नहीं जान पड़ते। ठीक, डॉक्टर पीताम्बर दत्त बर्तवाल कबीर को जुलाहा कुलोत्पन्न मानते हैं, जबकि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी उन्हें सिर्फ पालित पोषित मानते हैं। ठीक, मतलब कुल मिला जुला के हिंदू मानते हैं। ठीक, तो विवाह पत्नी संतान, विवाह पत्नी संतान। कबीर पंथी कबीर को जीवन भर अविवाहित अविवाहित लेकिन त्यागी गृहस्थ संत मानते हैं। जनश्रुतियां कबीर पंथियों के उलट कहती है। वे कबीर के विवाह का न केवल समर्थन करती है बल्कि उनके बच्चे बच्ची होने की भी बात करती है। जनश्रुति के अनुसार कबीर की पत्नी का नाम लोई था, जो एक बैरागी की पालिता पोषिता पुत्री थी। वह उन्हें गंगा स्नान के समय लोई में ले लेपटी हुई गंगा में बहती हुई मिली थी। वह उन्हें वह उन्हें गंगा के हाँ वह उन्हें गंगा स्नान के समय लोई में लेप लिपटी हुई गंगा में बहती हुई मिली। लोई अर्थात जो आटे वाला लोई होता है उसी में लिपटी हुई मिली। बैरागी ने बैरागी ने लोई में लिपटी होने के कारण उनका नाम लोई रख दिया। मरते समय बाबा के बताए गए उपाय से लोई को कबीर मिले।
कबीर मिले। वह कबीर से प्रभावित हुई और उन्हीं के साथ रहने लगी। एक जनश्रुति लोई को कबीर की पत्नी बताती है तो दूसरी उनकी शिष्या दूसरी उनकी शिष्या। डॉक्टर मुंशी राम शर्मा और डॉक्टर रामकुमार वर्मा प्रचलित जनश्रुतियों में एक पक्ष और जोड़ते हुए कबीर की दो पत्नी होने की बात कहते हैं। पहली पत्नी लोई, दूसरी पत्नी धनिया धनिया धनिया। जहाँ तक लोई के कबीर की पत्नी होने का प्रश्न है, डॉक्टर पारसनाथ तिवारी, डॉक्टर माता प्रसाद गुप्त आदि का कबीर के अंतर साक्ष्य के आधार पर एक मत यह है कि यह स्त्री का नाम नहीं बल्कि लोगों के लिए संबोधनवाचक संज्ञा शब्द है। जहाँ तक कबीर की दूसरी पत्नी का प्रश्न है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने गुरु ग्रंथ साहब के दो पदों के आधार पर अपनी यह स्थापना दी है। ठीक, डॉक्टर रामकुमार वर्मा पद इस प्रकार है, देखिए, कहते हैं, मेरी बहुरिया को धनिया नौ नाऊ ले रखियो रामजनिया नाऊ। दूसरे पद की कुछ पंक्ति इस प्रकार है कि पहली कुरूपित कुजाति कुल खनी सहुरय पेई एवुरी, अब की सुरपी सुजानी सुलखनी सहजे उदरी धरी, भली सरी मेरी पहली बरी जुगु जीवऊ मेरी अब की धरी। यह कबीर का आत्मकथ्य है। सहजय सहजय सब गए सूत बीत कामणी काम, एकम एक हवै मिली रहे दास कबीरा राम। यह कबीर का आत्मकथ्य है, पर इसे यथार्थ माना जाए या मात्र भक्ति का मुहावरा, इसे यदि यथार्थ रूप में ग्रहण किया जाए तो कबीर की पत्नी और पुत्र का समर्थन होता है। जनश्रुति तो कबीर के के एक पुत्र का कमाल और एक पुत्री कमाली की बात कहती है जनश्रुति। गुरु ग्रंथ साहब में कमाल के विषय में एक श्लोक भी मिलता है। वो कहते हैं, बड़ा वंश कबीर का उपजयो पूत कमालू, हरि का सिमरू नु छाणी कै घरी लय आया मालू। ठीक, शिक्षा दीक्षा शिष्य परंपरा, शिक्षा दीक्षा और शिष्य परंपरा। कबीर के जीवन के ये संदर्भ भी स्पष्ट नहीं है। समानतः मान्यता यह है कि कबीर अनपढ़ थे, वे बहुत बहुश्रुत थे और उन्होंने सत्संगति से ज्ञान अर्जन किया। शिक्षा और ज्ञान अर्जन की दो परंपराएं रही हैं, एक श्रुति शिक्षा ज्ञान की परंपरा और दूसरी पुस्तकी शिक्षा ज्ञान की परंपरा। कबीर के अंतर्साध्य से स्पष्ट है कि वे पुस्तकी शिक्षा और विद्या को व्यर्थ मानते थे। पोथी पढ़ी पढ़ी जगमुआ पंडित भया न कोय, तू कहता कागद की लेखी है, कह, मैं कहता मतलब हाँ कहता अखियन की देखी। ठीक, उनके प्रसिद्ध कथन इसके प्रमाण हैं। कबीर पंथ में कबीर का महत्व पोथी ज्ञान और लेखन के कारण नहीं बल्कि मुख वचन या शब्द साधना के कारण है। इसके प्रमाण में यह साखी बहुत प्रचलित है। मसी कागज छुओ नहीं, नहीं कलम गयो नहीं हाथ, चारों जुग को महात्म तम कबीर मुख ही जनाई बात। ठीक, सुनते श्रुत की और मौखिक मतलब मुख वचन परंपरा लिखने की परंपरा से बहुत पुरानी है। साधना के क्षेत्र में भी ये दोनों परंपराएं थीं। दीक्षा और मंत्र दोनों के यहाँ मौखिक ही है, लेकिन इसके बाद एक परंपरा शास्त्र से चिपक जाती है और दूसरी गुरु वचन को अपना प्रमाण मानती है। कबीर की शिक्षा दीक्षा दूसरी परंपरा में हुई। वे शास्त्र को नहीं सदगुरु के शब्द को ही सबसे बड़ा प्रमाण मानते थे। डॉक्टर माता प्रसाद गुप्त इसी पक्ष और परंपरा में कबीर को रखकर देखते हैं। डॉक्टर गुप्त का कहना है कि संत संप्रदायों में वाणी संग्रहों की एक परंपरा मिलती है। संप्रदाय भेद से इसमें कुछ अंतर आ जाता है, किंतु बहुत कुछ बहुत कुछ समानता होती है समानता होती है। इन संग्रहों में संप्रदाय के गुरुओं की वाणियों के अतिरिक्त उन संतों की वाणियाँ संकलित होती है जिनकी संप्रदाय में मान्यता होती है। दादू संप्रदाय दादू संप्रदाय सिख संप्रदाय में इस प्रकार के वाणी संकलन है। कबीर समय कबीर समय में भी इस प्रकार के संकलन ग्रंथ रहे होंगे और उनसे उन्होंने अपने से पूर्ववर्ती संतों और रोगी योगियों की वाणियों का अध्ययन और अभ्यास किया होगा। कबीर अपनी परंपरा के किसी भी संत से कम शिक्षित दीक्षित थे, यह मानने का कोई कारण नहीं है। सिख गुरुओं और संतों की वाणियों मुख वचन को लिखते लिखते रूप लिखित रूप देने की परंपरा कबीर के जीवन काल से परिवर्तित है। यह एक प्रकार से पोथी परंपरा का अनुकरण है। कबीर ने गुरु को ईश्वर के समान महत्व दिया है। कहते हैं कबीर, सतगुरु समान को सगा सोधी सई न दाती, हरि जी समान को हितु हरिजन सही न जाती। ठीक, इतना महिमाशाली कबीर का दीक्षा गुरु कौन है यह अब तक निश्चित नहीं हो पाया। जनश्रुतियों और भक्तों की परंपरा कबीर पंथ भी रामानंद को ही कबीर का गुरु बताती है। भक्तों की परंपरा भी जनश्रुति के के समान रामानंद को कबीर का गुरु मानती आई है। इसमें कबीर पंथी और पंथेतर भक्त समानता एक मत हैं। रामानंद को सबसे पहले कबीर का गुरु कहने वाला कहने वाले भक्त हरिराम व्यास हैं। हरिराम व्यास सर्वप्रथम कबीर के गुरु रामानंद को माने हैं, जो कबीर के थोड़े ही परिवर्तित थे, मतलब हरिराम कबीर के कुछ ही बाद आए। इस बारे में उनका एक पद भी है। हरिराम कहते हैं, साचे साधु जू रामानंद जिन हरि जी सोहित करी जान्यो, और जानी दुख दंद, जाको सेवक कबीर धीर अति सुमित सूर सुरानंद, तब रैदास उपासिक हरि को सूर सुपरमानंद। ठीक, नाभादास और अनंत दास भी इसका समर्थन करते हैं। उधर कबीर पंथ में रामानंद और कबीर के बीच गुरु शिष्य संबंध को लेकर अनेक उक्तियां प्रचलित है। काशी में प्रकट भये भये रामानंद चेताए। ठीक, भक्ति द्रविड़े उपजी लाए रामानंद, प्रकट करी कबीर न सप्तदीप नवखंड। ठीक, सदगुरु के परम ताप से मिटी गयो सब दुख दंद, कहत कबीर कह कबीर दुविधा मिटी गुरु मिलिया रामानंद। आधुनिक हिंदी विद्वानों का भी मतलब विद्वानों का भी एक बहुत बड़ा वर्ग है जो जनश्रुतियों और भक्तों की परंपरा का आंख मूंद कर समर्थन करता है। डॉक्टर श्याम सुंदर दास, डॉक्टर पीताम्बर दत्त बर्तवाल, पंडित आचार्य रामचंद्र शुक्ल, पंडित आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी से लेकर डॉक्टर सुखदेव सिंह तक रामानंद को ही कबीर का गुरु मानने के पक्ष में हैं। डॉक्टर सुखदेव सिंह तो कबीर बीजक से एक अंतः साक्ष्य भी प्रस्तुत करते हैं कि वह इस प्रकार है। देखिए कबीर बीजक से, आपन आस किए बहुतेरा, काहू न मर्म पावल हरिकेरा, इंद्री कहाँ करे विश्राम, सो कह गए जे कहत राम, सो कह गए जो होत सयाना, होय मृतक वह पद ही समाना, रामानंद राम रस माते, कहे कबीर हम कहीं कहीं थाके। ठीक, कबीर गुरु को सबसे ज़्यादा महत्व देते हैं। हो सकता है कोई उनका दीक्षा गुरु भी रहा हो, पर कबीर ने अपनी रचनाओं में किसी गुरु का नाम नहीं लिया है। अंतः साक्ष्य में वे अपने आत्मज्ञान या हाँ सॉरी आत्मज्ञान या आत्म राम को गुरु कहते हैं। एक परंपरा बुद्ध महावीर की आत्मदीपो भव आत्मदीपो भव की है। कबीर इसी परंपरा में जान पड़ते हैं। कबीर ने किसी को अपना शिष्य बनाया था या नहीं, अंतःशास्त्र से इसकी कोई सूचना नहीं मिलती। दादू पंथी राघव दास ने अपने भक्तमाला में कबीर ने नौ शिष्यों कमला, कमाली, दोनों मतलब उनका पुत्र पुत्री हो गए, पद्मान पद्मनाभ, रामकृपाल, नीर, धीर, ज्ञानी, धर्मदास और हरदास का उल्लेख किया है। कबीर पंथ में वीर सिंह, बिजली, सूरत गोपाल, धर्मदास, सत्वा तत्वा, जीवा, जागूदास, भागूदास, मुलकदास, गरीबदास आदि कबीर के मुख्य शिष्य माने जाते हैं। मृत्यु, मृत्यु स्थान और उससे संबद्ध घटनाएं। मृत्यु, मृत्यु स्थान और उससे संबद्ध घटनाएं। कबीर की जन्मतिथि के समान उनकी मृत्यु तिथि भी विवाद के घेरे में है। कबीर पंथ में प्रचलित और प्रचलित और विद्वानों द्वारा स्वीकृत तिथि संवत पंद्रह सौ पचहत्तर है। उसका आधार यह दोहा है कि संवत पंद्रह सौ पचहत्तर किया मगहर को गोन गौन माघ सुदी एकादशी रलो पवन में पवन। ठीक, इसके अलावा कबीर की मृत्यु तिथि के रूप में पंद्रह सौ उनहत्तर, पंद्रह सौ उनचास, पंद्रह सौ पाँच भी प्रचलित है। अंतःसाक्ष्य की दृष्टि से कबीर ने अपने पूर्ववर्ती भक्त नामदेव का नाम बड़े आदर से लिया है और उनका समय तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी है। दूसरी बात, कबीर के यहाँ मुगल शब्द नहीं मिलता है। मुगल बादशाह बा, बाबर के मुगल बादशाह बाबर के भारत आक्रमण की तिथि निश्चित है।
अतः कबीर का जीवन काल चौदहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध के बाद और सोलहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध के पहले दोनों के बीच ही बीता होगा। उनके मृत्यु स्थान के रूप में मगहर सबसे अधिक स्वीकृत है, मतलब मगहर को उनका मृत्यु स्थान सबसे अधिक स्वीकार किया गया है ठीक सर्वमत से। कबीर का साहित्य, कबीर का साहित्य, कबीर का साहित्य। कबीर के प्रमाणिक साहित्य की खोज, उनकी संख्या का निर्धारण, उनके पाठ पाठों का चयन और शुद्धता निर्धारण आसान काम नहीं है। कबीर पंथ में यह मान्यता प्रचलित है कि सदगुरु कबीर साहेब की वाणी की कोई सीमा नहीं है। कहते हैं, जेते पत्र बनसपति अवगंगा के नयन, पंडित बिचारा क्या कहे कबीर मुख बयन। कबीर का दास, कबीर दास का यह अंतर साक्ष्य मसी कागज छुओ नहीं, कलम गयो नहीं हाथ। इस बात का प्रमाण है कि उन्होंने जो कुछ कहा था वह मौखिक ही था। इस बात से सभी विद्वान सहमत है कि कबीर वाणी को लिखित रूप उनके पंथ और पंथेतर श्रद्धालुओं ने दिया होगा, किंतु उसमें कितना कबीर का अपना है और कितना श्रद्धालुओं का अपनी ओर से कबीर नाम से जोड़ा हुआ, दोनों को अलग अलगाना बहुत मुश्किल, मतलब बेहद मुश्किल काम है। ठीक, कबीर साहित्य की संख्या, कबीर साहित्य की संख्या। कबीर साहित्य के सिलसिले में पहली समस्या यह उठती है कि उनके मूल साहित्य की संख्या कितनी है। कबीर साहित्य के खोजी विद्वानों ने पहले पहल उनके साहित्य की संख्या निर्धारण का यत्न किया। कबीर साहित्य की व्यवस्थित खोजबीन और संख्या निर्धारण का पहला प्रयास जी एच वेस्टकाट ने अपनी पुस्तक कबीर और कबीर पंथ सन 1907 में किया। उन्होंने कबीर के बयासी ग्रंथों की सूची दी। इसके बाद मिश्र बंधुओं ने हिंदी नवरत्न सन 1910 में पचहत्तर, मिश्र विनोद सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में इसके तीसरे संस्करण में चौरासी, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने संत कबीर सन उन्नीस सौ तिरालीस में छियासी ग्रंथों की सूची दी। काशी नागरिक प्रचारिणी सभा के उन्नीस सौ तिरालीस से पचपन के खोज, उन्नीस सौ पचपन के खोज विवरणों में यह संख्या 130 से एक सौ अंठावन तक पहुंच गई। इसके बारे में विद्वानों की राय यह है कि एक ही रचना के कई संस्करणों के नाम गिना दिए गए हैं।
कई रचनाएं तो जाली और परिवर्तित हैं, जैसे अनुराग सागर और कबीर मंसूर आदि। इसमें जिन विचारों का प्रतिपादन है वे कबीर के क्रांतिकारी बाह्य आडंबर विरोधी विचारों से मेल नहीं खाती। गोष्ठी से संबंधित सभी रचनाएं कबीर पंथियों की सांप्रदायिक श्रेष्ठताबोध की उपज हैं और ये सभी कबीर के बहुत बाद की हैं। डॉक्टर रामचंद्र तिवारी की ये इनके बारे में टिप्पणी गौरतलब है। वे कहते हैं, मतलब डॉक्टर रामचंद्र तिवारी, कि निश्चित है कि यह सारा कृतित्व कबीर का नहीं है, यह कबीर और कबीरपंथी संतों की रचनाओं की मिली जुली संख्या है और इनकी प्रामाणिकता भी संदेहास्पद है, संदेहास्पद है, संदेह। कबीर वाणी के प्रामाणिक पाठ के प्रयत्न। कबीर वाणी के प्रामाणिक पाठ के प्रयत्न। कबीर वाणी के प्रामाणिक पाठ की प्रस्तुति का पहला प्रयास काशी नागरिक प्रचारिणी सभा वाराणसी की ओर से हुआ। इस कार्य की जिम्मेदारी पहले पर अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने संभाली। तब से लेकर अब तक इस दिशा में प्रयत्न निरंतर जारी है। कबीर वाणी के प्रमाणिक और अंतिम पाठ का निश्चय तो अभी तक नहीं हो सका, लेकिन कुछ विद्वानों की रचनाएं विचार के योग्य अवश्य हैं। कबीर वचनावली। कबीर वचनावली सन 1916 में आता है, जिसका संपादन अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने किया है। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने सन 1916 में कबीर वचनावली का संपादन किया। हरिऔध ने बीजक, चौरासी अंग की साखी, कबीर शब्दावली आदि ग्रंथों के आधार पर यह ग्रंथ तैयार किया है। इसमें एक सात सौ इक्यासी साखियाँ, दो सौ अट्ठाईस पद शामिल किए गए हैं। रामायणियाँ छोड़ दी गई हैं। डॉक्टर रामचंद्र तिवारी का इसके बारे में कहना है कि कबीर वचनावली को पूर्णतः प्रमाणिक नहीं माना जा सकता, क्योंकि उसके संपादन में न तो आधार प्रतियों के पाठ की तुलना की गई है, न भाषा, न व्याकरण, अर्थ एवं देश काल की दृष्टि से उसकी प्रामाणिकता की जांच की गई, न लिपि भ्रम, पुनरुक्ति आदि दोषों से उत्पन्न विकृतियों पर विचार विचार। कबीर ग्रंथावली सन 1928, डॉक्टर श्याम सुंदर दास इसके संपादक हैं। सभा की ओर से कबीर के प्रमाणिक पाठ की प्रस्तुति का दूसरा प्रयास बाबू श्याम सुंदर दास ने किया और सन 1928 में कबीर ग्रंथावली का संपादन किया। उन्होंने दो प्राचीन हस्तलिपियों, पहली संपादन उन्नीस सौ एक सॉरी पंद्रह सौ इकसठ पंद्रह सौ इकसठ और दूसरी संपादन अठारह सौ इक्यासी के आधार पर संपादन का कार्य संपन्न किया। दोनों में पाठ भेद कम है, लेकिन दूसरी में पहले से दोहों और पदों की संख्या कुछ अधिक है। इसमें कुल 809 साखियों और 400 पदों, सात रमणियों को शामिल किया गया है। इसकी प्रामाणिकता के बारे में विद्वानों के संदेह का कारण आधारभूत प्रति की पुष्पिका है। उसकी लिखावट शेष ग्रंथ की लिखावट से मोटी और बड़ी भी है। संभव है लिपिकार अपनी लिपि प्राचीन बनाने के लोभ में ऐसा कर बैठा हो। दोनों प्रतिलिपियों पर राजस्थानी का असर स्पष्ट दिखाई देता है। यह कबीर का पूर्ण प्रमाणिक पाठ तो नहीं हो सक नहीं कहा जा सकता, लेकिन कबीर के प्रमाणिक पाठ की खोज की दिशा में एक महत्वपूर्ण प्रयत्न अवश्य कहा जा सकता है। इसकी भूमिका और प्रशिष्टि की मह, भी महत्वपूर्ण है। प्रशिष्टि में श्याम सुंदर दास ने आदि ग्रंथ में संकलित कबीर की साखियों, पदों और रमणियों को शामिल कर इसका महत्व बढ़ा दिया। बीजक की पाठ परंपरा इसमें छोड़ दी गई है। संत कबीर उन्नीस सौ तिरालीस, इस जिसका संपादन डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने किया। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने सन उन्नीस सौ तिरालीस में गुरु ग्रंथ साहिबा में संकलित कबीर की वाणी पर संत कबीर नाम से एक स्वतंत्र पुस्तक संपादित की। उन्होंने कबीर वाणी पर अपनी पुस्तक से पूर्व प्रकाशित छह ग्रंथों संत वाणी संग्रह उन्नीस सौ पाँच, बेलवेडियर प्रेस इलाहाबाद, बीजक श्री कबीर साहब उन्नीस सौ पाँच, साधु पूरनदास सत्य कबीर की साखी सन उन्नीस सौ बीस, वेंकटेश्वर प्रेस बम्बई, कबीर ग्रंथावली सन उन्नीस सौ अट्ठाईस, श्याम सुंदर दास बीज बीजक मूल उन्नीस सौ बत्तीस, कबीर चौरा चौरा बनारस, कबीर चौरा बनारस, सतगुरु कबीर साहिब की साखी सन उन्नीस सौ पैंतीस, सयाजी बाग बड़ौदा की प्रामाणिकता को संदेहास्पद मानते हुए गुरु ग्रंथ साहिब के पाठ को सर्वाधिक प्रमाणित और विश्वसनीय माना। सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव द्वारा सन उन सोलह सौ चार सन सोलह सौ चार ईस्वी में संकलित और उनका सबसे पूज्य ग्रंथ होने के कारण वे इसका पाठ अविकृत मानते हैं। कबीर की भाषा का मूल रूप पूर्ववर्ती मानते हुए उन्होंने कबीर वाणी के ग्रंथ साहिबा वाले पाठ पर यत्र तत्र पंजाबी भाषा का प्रभाव स्वीकारा है। इसमें दो सौ तिरालीस श्लोक मतलब साखियाँ, दो सौ पद संकलित हैं। डॉक्टर रामचंद्र तिवारी का इस संकलन के विषय में कहना है कि अत्यंत सतर्कता और सावधानी के बाद कुछ श्लोक नामदेव और रविदास के आ गए हैं। दूसरी बात, कबीर और अर्जुन देव के संकलन संकलन के समय के बीच जो फासला है उसमें प्रक्षेप की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। ऐतिहासिक महत्व रखते हुए भी संत कबीर कबीर का पूर्ण प्रमाणिक और निर्दोष पाठ नहीं है। कबीर वाणी उन्नीस सौ पैंसठ। संपादन अली सरदार जाफरी। अली सरदार जाफरी। पंडित हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अपनी कबीर पुस्तक सन 1942 के परिशिष्ट में कबीर वाणी का संकलन किया था। इसमें आरंभ के सौ पद क्षिति मोहन सेन के संग्रह से रविंद्रनाथ ठाकुर द्वारा अंग्रेजी में अनुदित लिए गए हैं। शेष एक सौ छप्पन वे हैं जिनके आधार पर उन्होंने कबीर सिद्धांतों का प्रतिपादन और समर्थन किया था। असली अली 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 सरदार जाफरी ने अली सरदार जाफरी ने यद्यपि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का नाम नहीं लिया है, उनकी कबीर वाणी से 128 छंदों का संकलन सन उन्नीस सौ पैंसठ में तैयार किया और हिंदुस्तानी बुक ट्रस्ट बम्बई से छपवाया। इसे तैयार करने के पीछे उनकी मंशा थी कबीर की मुकम्मल तस्वीर पेश करना। इसके लिए हिंदी परंपरा के साथ इस्लामी सूफी परंपरा के में कबीर को देखने की ज़रूरत थी। हिंदू मुस्लिम एकता वाणी के अच्छा हिंदू मुस्लिम एकता राष्ट्रीय भावनात्मक एकता की दृष्टि से इस संस्करण का महत्व असंदिग्ध है, लेकिन कबीर वाणी के पाठ की प्रामाणिकता के मज़ेदार जाफरी अच्छा सॉरी मद्दे मद्देनज़र जाफरी का प्रयास नदारद है। मौखिक परंपरा से संबंध होने के कारण नए पदों का जुड़ना और भाषा में कुछ बदलाव आना लाजमी है। डॉक्टर सुखदेव सिंह का कहना है, डॉक्टर सुखदेव सिंह का कहना है, बिल्कुल संगत है कि कबीर के नाम पर मिलने वाली रचनाओं में एक भी ऐसी नहीं है जिसे शत प्रतिशत कबीर कृत कहा जा सके। क्योंकि मौखिक श्रवण और संकलन की परंपरा कबीर के जीवन काल में प्रचलित हो गई थी, अतः उनकी सारी कृतियों में प्रक्षेप और पाठांतर स्वाभाविक है। इस संकलन की भूमिका और पाद टिप्पणियाँ कबीर के इस्लामी संदर्भ को समझने में काफ़ी कारगर है। कबीर ग्रंथावली उन्नीस सौ इकसठ, कबीर ग्रंथा ग्रंथावली उन्नीस सौ इकसठ, संपादन डॉक्टर पारसनाथ तिवारी। भारतीय हिंदी परिषद, भारतीय हिंदी परिषद इलाहाबाद विश्वविद्यालय की ओर से सन उन्नीस सौ इकसठ में डॉक्टर पारसनाथ तिवारी ने नए सिरे से कबीर ग्रंथावली को संपादित करते हुए प्रकाशन करवाया। उनके शोध निदेशक डॉक्टर माता प्रसाद गुप्त का इस विषय में कहना है कि कबीर की रचनाओं के अनेक पाठ मिलते हैं और इसमें एक दूसरे से भिन्नता भी बहुत है। इन सभी पाठों को इकट्ठा करके उनके समालोचनात्मक अध्ययन और उपयोग का एकमात्र प्रयास प्रयाग विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के प्राध्यापक डॉक्टर पारसनाथ तिवारी ने किया है। डॉक्टर तिवारी ने निर्गुणिया संतों की नौ शाखाओं की सत्रह प्रतियां, दादूपंथी की शाखा की पाँच, निरंजनी शाखा की एक, आदि ग्रंथ की एक, बीजक की दो, शब्दावली की दो, साखियों की तीन, सर्वांगी की एक, गुण गणनामा की एक, आचार्य क्षितिज मोहन सेन की एक का विशद और गंभीर तुलनात्मक विश्लेषण करते हुए कबीर वाणी का सबसे प्रमाणिक और प्राचीन शुद्ध पाठ निश्चित करने की कोशिश की है। कबीर के नाम से मिलने वाली साढ़े चार हजार साखियों, लगभग सोलह सौ पदों, एक सौ चौंतीस रमैनियों के गहन तुलनात्मक अध्ययन के पश्चात उन्होंने निष्कर्ष निकाला है कि दो सौ पद शब्द और बीस रमैनियाँ, एक एक चौंतीसा मतलब एक चौंतीसा रमैनी, सात सौ चौवालीस साखियाँ प्रमाणिक रूप से कबीर की सिद्ध होती हैं। पच्चीस समुच्चयों को संकीर्ण संबद्ध समुच्चय मानकर उन्होंने छोड़ दिया, लेकिन इन्हें वे पूरी तरह से अप्रमाणिक नहीं मानते थे। उन्होंने बहुत स्पष्ट कहा है कि इसका यह तात्पर्य नहीं है कि इन संकीर्ण संबंध वाले प्रतिसमूहों में पृथक रूप से पाए जाने वाले सभी पद प्रक्षिप्त हैं। संभव है कि कुछ न कुछ प्रतिशत इसमें भी प्रमाणिक छंदों का हो, किंतु उस विशाल मिश्रित राशि में से उस छोटे प्रतिशत को अलग करने का कोई साधन हमारे पास नहीं है। अतः कबीर वाणी के पूर्ण प्रामाणिकता के प्रति अपने अथक परिश्रम के बावजूद डॉक्टर पारसनाथ तिवारी भी अस्वस्थ नहीं थे। डॉक्टर पारसनाथ तिवारी। अब कबीर ग्रंथावली उन्नीस सौ उनहत्तर, doctor Mata Prasad Gupt, doctor Mata Prasad Gupt. Doctor doctor Parasnath Tiwari के समुच्चयों पर पुनर्विचार करते हुए डॉक्टर माता प्रसाद गुप्त ने कबीर ग्रंथावली का अपना पाठ तैयार किया। ठीक, तो कोई मतलब नहीं बन रहा है, वो बस उसी कार्य को अपने तरह से प्रस्तुत किए हैं। कबीर बीजक उन्नीस सौ बहत्तर, डॉक्टर सुखदेव सिंह जिसके संपादक हैं।
विद्वानों द्वारा एक वर्ग वेस्टकाट, हरिऔध, डॉक्टर बर्थवाल, पीताम्बर बर्थवाल, पंडित हजार हजारी प्रसाद द्विवेदी आदि कबीर वाणी का सबसे पुराना प्रमाणिक रूप बीजक को मानता रहा है। उससे प्रेरित होकर कबीर की मूल भाषा पर पूर्वी मानकर आधुनिक वैज्ञानिक पाठ अनुसंधान की प्रक्रिया अपनाते हुए डॉक्टर सुखदेव सिंह ने बीजक के विभिन्न संस्करणों के चार समुच्चयों दानापुर, फतुहा, भगताही और भक्ताही ब का गहन तुलनात्मक विश्लेषण और छानबीन की और वे निष्कर्ष पर पहुंचे कि चारों समुच्चयों के रूपांतर में भक्ताही समुच्चय प्राचीनतर और सुरक्षित रूपांतर जान पड़ता है। भक्ताही और समुच्चय में प्रक्षेपण की क्रिया कम हुई है। जो भी हो, उक्त चारों समुच्चयों में बीजक का सर्वाधिक सुरक्षित रूप भक्ताही में मिलता है। उन्होंने बीजक में चौरासी रमैनियाँ, एक सौ पंद्रह शब्द शब्दों और तीन सौ तिरपन साखियों, बारह कहरों, बारह बसंतों, दो बोलियों, एक बिरुटुली, दो चाचरियों, तीन हिंडोलों, एक चौंतीसा, एक विप्रमतीसी को प्रमाणिक मानते हुए शामिल किया। डॉक्टर पारसनाथ तिवारी की ग्रंथावली को राजस्थान परंपरा का पाठ मानते हुए उन्होंने उसके उनके संपादन को पूर्णतः सार्थक नहीं माना। आधुनिक वैज्ञानिक दृष्टि से बीजक का प्रथम व्यवस्थित संपादन होने के कारण डॉक्टर सुखदेव के बीजक का महत्व निर्विवाद है, लेकिन लेकिन जहाँ तक उसके पूर्ण प्रामाणिकता का प्रश्न है, रमैनी शब्द साखी के अलावा सारे काव्य रूप कहरा कहरा से लेकर विप्र मतीसी तक बिहारी भाषा के विशेष प्रयोग के कारण परिवर्तित जान पड़ते हैं, संदिग्ध हैं। ठीक, कबीर वांग्मय, अब आ जाइए कबीर वांग्मय। खंड वन रमैनी उन्नीस सौ चौहत्तर, खंड टू शब्द उन्नीस सौ इक्यासी, खंड थ्री साखी उन्नीस सौ छिहत्तर। डॉक्टर जयदेव सिंह, वासुदेव सिंह कबीर वांग्मय को डॉक्टर जयदेव सिंह और वासुदेव सिंह कबीर वांग्मय को तीन खंडों में रमैनी शब्द साखी में संपादित किया और संपादित और प्रकाशित किया। डॉक्टर जयदेव सिंह और वासुदेव सिंह ने किया, दोनों लोग मिलकर किए हैं। उन्होंने अपने संपादकीय प्रयोजन को स्पष्ट करते हुए कहा कि उनकी कबीर वाणी, मतलब कबीर की वाणी पर मुख्यतः दो क्षेत्रों में काम हुआ है, एक साहित्यिक विद्वानों द्वारा, दूसरा कबीर पंथियों द्वारा। सुखदेव सिंह द्वारा पाठ निर्धारण और प्रामाणिकता संबंधित किए गए कार्य अधिक वैज्ञानिक और सुसंगत है।
किंतु इसमें ऐसा कोई ग्रंथ नहीं है जो कबीर के समग्र साहित्य को एक साथ उपलब्ध कराता हो। यदि ग्रंथावली के ग्रंथावली नाम से प्रकाशन ग्रंथों में साखियों और पदों का महत्व दिया गया हो है तो बीजक में रमैनियों की प्राचीनता और प्रामाणिकता सिद्ध की गई है। साहित्यिक विद्वानों द्वारा कबीर ग्रंथावली को अपनाए जाने पर प्रमाणिक रूप यह हुआ कि हिंदी के छात्रों का अध्ययन साखियों और पदों तक ही सीमित रहा। वे प्रायः रमैनी से अपरिचित ही रहे हैं, जबकि कबीर के विद्यार्थियों के लिए रमैनी की जानकारी आवश्यक है। अतएव एक ऐसे ग्रंथ की नितांत आवश्यकता थी जिसमें कबीर का संपूर्ण साहित्य विस्तृत व्याख्या सहित उपलब्ध हो। प्रस्तुत ग्रंथ इसी दिशा में किए गए प्रयत्न प्रयत्न का परिणाम है। दरअसल डॉक्टर जयदेव सिंह जयदेव सिंह ने कबीर ग्रंथावली और बीजक के बीच का रास्ता निकाला है। पहले खंड में उन्होंने चौरासी रमैनियों, दूसरे खंड में 350 शब्दों, परिशिष्ट में कबीर बीजक के अन्य काव्य रूपों, तीसरे खंड में 809 साखियों को 809 साखियों को रखा। ग्रंथावलियों और बीजक के बाद का संपादन होने के कारण उनमें जो भाषा संबंधित अशुद्धियाँ रह गई थी उन्हें ठीक करते हुए अपेक्षाकृत अधिक प्रमाणिक पाठ देने का प्रयास किया गया किया। भाषा शुद्धि और पाठ निर्धारण कबीर की भाषा को पूर्व पूर्वी मानकर किया गया। इसकी विशेष उपयोगिता भावार्थ बोधनी व्याख्या के कारण है। यद्यपि कबीर के प्रमाणिक पाठ का प्रतिनिधित्व वांग्मय भी नहीं करता। कबीर वांग्मय के सभी खंड विश्वविद्यालय प्रकाशन वाराणसी से छपे हैं, वाराणसी से छपे हैं। सारांश। कबीर का पूरा जीवन मध्ययुगीन भारतीय समाज व्यवस्था की अमानवीय विसंगति और विडंबना का एक जीता जागता दस्तावेज है। कारण है कि कारण कि वह इति इतनी जनश्रुतियों, अलौकिक घटनाओं, चमत्कार से घिरा घिर गया है कि उनके आधार पर कबीर के वास्तविक जीवन का, उनके जन्म मृत्यु की प्रमाणिक तिथियों का पता लगाना अत्यंत कठिन है। कबीर का जमाना राजशाही का था और वे पैदा चाहे जिसके यहाँ हुए हों, लेकिन पालित पोषित हुए थे एक गरीब जुलाहे के परिवार में। उनका पेशा भी कपड़ा बुन कर बेच कर जीवन यापन करने वाले जुलाहे का था। उस समा जमाने में उस जमाने में जनपत्रियाँ राजाओं, बादशाहों और ऊंची जाति के समृद्ध लोगों की बनाई जाती थी। इतिहास और वंशावलियाँ भी इन्हीं लोगों की लिखी जाती थी। समाज व्यवस्था के सबसे निचले स्तर के साधारण लोग, साधारण आदमी की जनपत्री या इतिहास की बात तो सोच ही नहीं सोच ही नहीं जा जा सकती थी। पर इन्हीं के बीच कभी कभार ऐसे लोग भी होते रहते हैं जो अपने पुरुषार्थ या साधारण कर्म और लोक कल्याण से अपने जीवन में किंवदंती पुरुष बन जाते थे। कबीर ऐसे ही लोगों में से एक थे जो नगण्य परिवेश के भीतर पालित पोषित होकर अपने कर्म से लोक गण या लोकमान्य भया कबीर कबीर हो गए थे। कबीर की इस असाधारण ख्याति के बाद पंथ और पंथेतर लोगों लोग लोगों को उन्हें पुराण इतिहास पुरुष मतलब भक्त बनाने की चिंता हुई। कबीर की जन्म मृत्यु की तिथियां और उनके जीवन से जुड़ी तमाम घटनाओं की खोज परिवर्तित हैं। अंतः साक्ष्य के रूप में भी कबीर के संबंध में खास सूचना नहीं मिलती, इसलिए उनके जीवन वृत्ति के बारे में अंतर्बहिर् साक्ष्यों का मिलान मिलान करके संभावित रूप से यही कहा जा सकता है कि उनका जीवन चौदहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध और सोलहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध के बीच बीता था। जो स्थिति जो स्थिति कबीर के जीवन की है वही उनके साहित्य की है। उन्होंने ने लोगों के सामने वाणी कही थी, लेकिन स्वयं उनका लेखन या और संपादन नहीं किया था। कबीर वाणी का संग्रह और संपादन बाद के लोगों ने किया और वे अलग अलग भाषा क्षेत्रों के थे। इसी कारण कबीर वाणी के मोटे रूप से तीन पाठ मिलते हैं, राजस्थानी पाठ, पंजाबी पाठ, पूर्वी पाठ, जिनके आधार पर आधुनिक विद्वानों ने कबीर वाणी को प्रमाणिक पाठ को प्रस्तुत करने की कोशिश की। इसमें से कोई भी पाठ कबीर की मूल भाषा का प्रतिनिधित्व नहीं करता। केवल इतना कहा जा सकता है कि मध्यकाल में काशी मगहर के बीच बोलचाल की भाषा कबीर वाणी का आधार नहीं होगी। योगियों और सूफियों से निकट संपर्क के कारण उनकी भाषा का खंड खड़ा खड़ापन उसमें अवश्य रहा होगा। पाठ्य संग्रह परिवर्तित होने के कारण उनमें प्रक्षेप भाषाकृत विकृति की संभावना भी कम नहीं है। ठीक, तो इस प्रकार प्यारे साथियों, प्यारे मित्रों, हम लोगों ने कबीर का जीवन और साहित्य पर अध्ययन किया। अब हम लोग कबीर के युग अर्थात दूसरे इकाई में पहुंच चुके हैं, कबीर का युग। तो यहाँ से हम लोग कबीर का जो राजनीति है, सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, ये सब परिप्रेक्ष्य जो है इसको अध्ययन करेंगे अगले वीडियो में। ठीक, तो आप सभी से पुनः साहित्यिक सहृदय सविनय निवेदन करता हूँ कि यह रिकॉर्डिंग मैं दिव्यांग एवं दृष्टिबाधित विद्यार्थी साथियों के लिए किया हूँ, तो कृपया आप उन्हें अवश्य शेयर कीजिए। शुरू से अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत आत्मिक आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।